आज के वीडियो में हम देखेंगे सी में अरे पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस। अरे के बारे में हम प्रीवियस तीन वीडियोस में अच्छी तरह से पढ़ चुके हैं। डिक्लेरेशन कैसे होता है अरे का, वैलिड डिक्लेरेशन, इनवैलिड डिक्लेरेशंस क्या होते हैं, इसके अलावा मेमोरी किस तरह से अलॉट होती है, एड्रेस किस तरह से प्रिंट कर सकते हैं हम, इनिशियलाइज किस तरह से कर सकते हैं, वैलिड इनिशियलाइजेशन, इनवैलिड इनिशियलाइजेशन, ये सारी चीज़ें हमने अच्छी तरह से देखी हैं। तो आज के वीडियो में हम इन क्वेश्चंस के थ्रू उन सभी चीज़ों को रिवाइज करेंगे। मैं ये देखना चाहती हूँ कि आपने कितनी अच्छी तरह से उस चीज़ को कैच किया है। ओके, तो ये है हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो कि बेस्ड है अरे के डिक्लेरेशन पर बेस्ड है, जो कि हमने फर्स्ट वीडियो में ये चीज़ें कवर की थी, डिस्कस की थी। ठीक है, तो अब हमें इनमें से बताना है कि कौन सा डिक्लेरेशन वैलिड है, कौन सा इनवैलिड है, और इनमें हम ये भी देखेंगे कि कौन से अरे को कितनी बाइट्स मिलने वाली हैं। ओके, यहाँ पर देखो हमने अरे का डेटा टाइप क्या बताया है, int बताया। क्या बताया है, डेटा टाइप int बताया है। यहाँ पे अरे का नेम हमने क्या दिया है, ए दिया है, और यहाँ पे हमने क्या लिखा है, जीरो लिखा है। इसका मतलब हम क्या बोल रहे हैं कि अरे में हमें जीरो एलिमेंट स्टोर करने हैं। कितने एलिमेंट स्टोर करने हैं, जीरो एलिमेंट स्टोर करने हैं। तो यहाँ पर कोई एरर नहीं आने वाली है। ठीक है, ये डिक्लेरेशन वैलिड है, लेकिन इस डिक्लेरेशन का कोई सेंस ही नहीं है। क्यों? क्योंकि हमने जस्ट स्टेटमेंट लिख दिया, लेकिन हमें कुछ मेमोरी तो चाहिए नहीं, तो उस डिक्लेरेशन का सेंस क्या रहा। ओके, तो अगर आपको चेक करना है, यहाँ पे एरर तो नहीं है, अब अगर आपको चेक करना है कि इसको कितनी मेमोरी मिली है, ठीक है, तो जैसा कि मैंने आपको साइज कैलकुलेशन या नंबर ऑफ बाइट्स कैलकुलेशन बताई था कैसे करते हैं, तो उसी रूल के अकॉर्डिंग इंटीजर की साइज क्या होती है, फोर बाइट्स होती है, और हमने यहाँ पे अरे की साइज क्या बताई, जीरो, मतलब हमें जीरो एलिमेंट स्टोर करने हैं, तो फोर इंटू जीरो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इस टाइप से हमें जीरो बाइट्स, इस अरे को जीरो बाइट्स मिलने वाली हैं। आप चेक कर सकते हैं ये स्टेटमेंट यूज करके, print F percent D size of A, क्योंकि अरे का नाम ए है, तो आपको पता चल जाएगा कि इसको जीरो बाइट्स, इसका आउटपुट क्या आएगा, जीरो ही आएगा। नेक्स्ट है, यहाँ पे हमने क्या लिखा है, float, मतलब डेटा टाइप हमने लिखा है float. ओके, अरे का नेम क्या है, एम है, और यहाँ पर हमने नेगेटिव इंडेक्स प्रोवाइड किया, मतलब हमने साइज क्या बताई है, नेगेटिव माइनस फाइव बताई, तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगी, एरर मिलेगी। ये जो डिक्लेरेशन है ये क्या है, इनवैलिड है, क्योंकि हम अरे की कोई भी साइज दे सकते हैं लेकिन नेगेटिव नंबर नहीं दे सकते। जीरो भी वैलिड है, कोई एक्सप्रेशन भी दे सकते हो, लेकिन उस एक्सप्रेशन का रिजल्ट भी क्या आना चाहिए, पॉजिटिव ही आना चाहिए, तो ये स्टेटमेंट वैलिड नहीं है। फिर नेक्स्ट हम आते हैं यहाँ पर, इसमें हमने अरे का नेम क्या दिया है, एम दिया है, मतलब डेटा टाइप दिया है int और नाम क्या दिया है, एम दिया है। यहाँ पे हमने कंडीशन लिखी है, तो यहाँ पे कोई एरर नहीं आने वाली है। यहाँ पे सबसे पहले कंडीशन इवैल्यूएट होगी, तो two less than five, two less than five condition क्या है, ट्रू, ट्रू मतलब कि क्या है, वन है, ट्रू मतलब वन, फॉल्स मतलब जीरो। ओके, तो अब यहाँ पर इस चीज का आउटपुट क्या आया है, वन आया है, तो अब ये इक्विवेलेंट है int m और वन इसके इक्विवेलेंट है। अब आपको चेक करना है इसको कितनी साइज मिली है, तो अगेन आप इससे चेक कर सकते हैं, यहाँ पे बस एम लिख दीजिए, तो फोर इंटू वन, तो इसको टोटल कितनी बाइट्स मिली हैं, फोर बाइट्स मिली हैं। एक लोकेशन एक इंटीजर को स्टोर करने के लिए हमें फोर बाइट्स चाहिए, तो इसको फोर बाइट्स मिली हैं। आउटपुट में क्या आएगा, फोर आएगा। इसके बाद में हमने यहाँ पे क्या लिखा है, int a four minus five, तो ये स्टेटमेंट वैलिड नहीं है। अगर यहाँ पे फोर्टीन माइनस फाइव होता तो वैलिड होता, तो क्यों वैलिड होता और ये क्यों वैलिड नहीं है, क्योंकि फोर माइनस वन आउटपुट क्या आया, माइनस वन माइनस वन, तो मैंने अभी बताया था कि नेगेटिव नंबर हम यहाँ पे नहीं दे सकते हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगी, एरर आ जाएगी। और जैसा कि मैंने एक और बताया था प्रीवियस वीडियो में, यहाँ पे आप प्रिंटफ स्टेटमेंट भी दे सकते हैं। कैसे दे सकते हैं आप उस वीडियो में देख सकते हैं, फर्स्ट वीडियो में, अरे के फर्स्ट वीडियो में देख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा ये वाला क्वेश्चन, जिसमें हमने क्या बोला है, शॉर्ट int, मतलब अरे का डेटा टाइप क्या है, शॉर्ट int, मतलब टू बाइट्स, ठीक है। इसके बाद में टू बाइट्स ओनली इस डेटा टाइप की मैं बता रही हूँ, पूरे अरे की मैं नहीं बता रही हूँ कि टू बाइट्स है। यहाँ हमने क्या लिखा है, अरे का नेम है ए, और यहाँ पे क्या लिखा है थ्री मोड फाइव, थ्री ये मॉड्यूलस ऑपरेटर है और फिर फाइव है। मॉड्यूलस ऑपरेटर क्या रिटर्न करता है, रिमाइंडर रिटर्न करता है। तो यहाँ पे भी क्या होगा, थ्री को फाइव से डिवाइड किया जाएगा। अब ये डिवाइड होगा नहीं क्योंकि थ्री छोटा है, तो थ्री ही क्या आ जाएगा, हमारा रिमाइंडर आ जाएगा। तो इस चीज़ का रिजल्ट क्या आया है, थ्री आया है। इस चीज़ का रिजल्ट क्या आया है, थ्री आया है। ओके, तो अब देखो थ्री लोकेशंस हमें चाहिए, टोटल हमें थ्री एलिमेंट स्टोर करने हैं और हर एक की साइज क्या है, टू बाइट्स है। तो अगर आप ये चेक करोगे तो आउटपुट में क्या आने वाला है, थ्री इंटू सिक्स, तो आउटपुट में क्या आएगा, सिक्स आएगा। ओके, ये है हमारा थर्ड क्वेश्चन जो कि बेस्ड है अरे इनिशियलाइजेशन के ऊपर। यहाँ पे हमने कुछ इनिशियलाइजेशन एंड डिक्लेरेशंस किए हैं, इनमें हमें बताना है कि कौन सा वैलिड है कौन सा इनवैलिड है, और अगर वैलिड है तो उसका आउटपुट क्या आने वाला है। यहाँ पर देखो सबसे फर्स्ट जो है उसमें क्या है, हमने डेटा टाइप स्पेसिफाई किया है int, उसका नाम अरे का है एम, और यहाँ पर हमने साइज नहीं बताई है क्योंकि मैंने आपको बताया ही था कि अगर हम इनिशियलाइज भी कर रहे हैं अरे को तो साइज स्पेसिफाई करना जरूरी नहीं है, हम स्पेसिफाई कर भी सकते हैं नहीं भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, अब यहाँ पे आपको कंफ्यूजन ये होगा कि भाई डेटा टाइप तो क्या है int है, लेकिन उसके अंदर हमने तीन कैरेक्टर्स को क्या किया है, असाइन किया है, मतलब हम इस अरे को कैरेक्टर्स से इनिशियलाइज कर रहे हैं, तो इसका मतलब यहाँ पे एरर आ जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि कोई भी कैरेक्टर्स जो स्टोर होते हैं, मतलब हम अगर कोई कैरेक्टर स्टोर करना चाहते हैं तो उनकी आस्की वैल्यू क्या होती है सिस्टम में, मेमोरी में क्या होती है, स्टोर होती है। ओके, तो यहाँ पर इस ए का मतलब क्या है, ए की आस्की वैल्यू, तो ये रिप्लेस हो जाएगा इसकी आस्की वैल्यू से, जो कि क्या होती है 97 होती है, आई थिंक 97 ही होती है। ओके, इसके बाद में ये बी रिप्लेस हो जाएगा 98 से और c रिप्लेस हो जाएगा 99 से। तो इसका मतलब क्या है, हम इस अरे के अंदर क्या असाइन करना चाह रहे हैं, 97, 98 और 99 असाइन करना चाह रहे हैं। इसका मतलब अरे की साइज क्या है, थ्री है। अरे की साइज क्या है, थ्री है। ओके, मतलब अरे की साइज थ्री है, इसका मतलब क्या है, थ्री बाइट्स नहीं मिलेंगी।
अरे में हम तीन एलिमेंट स्टोर कर रहे हैं तो इसको total bytes number of bytes कितनी मिलेंगी? क्योंकि हमने डेटा टाइप क्या बताया इंटीजर भले ही हम कैरेक्टर स्टोर कर रहे हैं तो फोर इंटू थ्री मतलब इसको कितनी बाइट्स मिलने वाली हैं? ट्वेल्व बाइट्स मेमोरी में मिलने वाली है। आप चेक कर सकते हैं साइज़ ऑफ़ ऑपरेटर से, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया था। अब इसके बाद ये नेक्स्ट है, जिसमें हमने डिक्लेयर किया किया है सी एच ए आर मतलब हम कैरेक्टर अरे ले रहे हैं, जिसका नाम क्या है ए है, और उसके अंदर भी हम थ्री एलिमेंट्स ले रहे हैं sixty five sixty seven sixty eight जो कि क्या है, अब आपको लगेगा ये तो इंटीजर्स हैं, ये तो नंबर्स हैं, कैरेक्टर में कैसे स्टोर होंगे? तो फिर मैंने आपको कैरेक्टर्स के वीडियो में, मैंने लिटरल्स के वीडियो में ये चीज़ स्पेसिफाई बताई थी अच्छी तरह से कि कैरेक्टर्स मतलब उनकी आस्की वैल्यू स्टोर होती है। और अगर हम किसी कैरेक्टर के अंदर कोई आस्की वैल्यू मतलब कोई नंबर दे रहे हैं C H A R C is equals to eighty five या कोई सा भी हम नंबर दे रहे हैं कैरेक्टर की रेंज के अंदर अंदर तो वो वैलिड ही होता है। अब उसका आउटपुट कैसे आता है वो आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने क्या बताया 65, 67, 68 हमने बताया ठीक है? तो क्या हो जाएगा कि अब यहाँ पर क्या होने वाला है कैरेक्टर अरे में हमारी ये है ए की जीरोथ लोकेशन ये है ए की फ़र्स्ट लोकेशन ये है ए की सेकेंड लोकेशन ठीक है? तो अब यहाँ पर क्या स्टोर होने वाला है 65, 67, 68 ओके? क्या होने वाला है 68 अब अगर आप इस अरे को प्रिंट करते हो with the help of percent D तो ये की यही प्रिंट होंगे लेकिन अगर आप इसको प्रिंट करते हो with the help of percent C तो इनके इक्विवेलेंट जो भी कैरेक्टर्स या जो भी सिंबल्स हैं वो क्या आ जाएँगे प्रिंट हो जाएँगे। तो हमारे आउटपुट में क्या आएगा? Capital A capital B capital C क्यों? क्योंकि कैपिटल ए कैपिटल बी और कैपिटल सी की ही आस्की वैल्यू क्या होती है? 65, 67 एंड 68 होती है। तो ये भी क्या है? वैलिड है। ओके इसके बाद नेक्स्ट क्या है? हमने अरे डिक्लेयर किया है इंटीजर टाइप का। नेम दिया है हमने एम उसकी साइज़ हमने यहीं पे स्पेसिफाई कर दी है थ्री लेकिन उसके अंदर हम नंबर्स कितने दे रहे हैं? वन टू थ्री फोर मतलब हम एलिमेंट्स कितने दे रहे हैं? फोर एलिमेंट स्टोर करना चाहते हैं, जबकि यहाँ पे साइज़ क्या है? थ्री ही है। तो जैसा कि मैंने आपको इनिशियलाइजेशन वाले वीडियो में बताया था कि ये चीज़ क्या होती है? इनवैलिड होती है। यहाँ पे क्या आ जाएगी? एरर आ जाएगी। इसके बाद में यहाँ पे हमने क्या दिया है? अगेन अब यहाँ पे आप डेटा टाइप कोई सा भी ले सकते हो, मुझे आपको मेन ये वाला कंसेप्ट बताना है। यहाँ पे हमने अरे का नाम दिया है एम हमने बताया इसमें हम थ्री एलिमेंट्स को स्टोर करना चाह रहे हैं और उसके बाद उसके अंदर हमने दो ही एलिमेंट्स को स्टोर किया है। तो अब क्या होगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो हमने अरे की साइज़ क्या बताई है, थ्री बताई है, उसमें ये दो एलिमेंट स्टोर किए हैं, जीरोथ लोकेशन पे वन, फ़र्स्ट लोकेशन पे टू। ओके, तो यहाँ पे थर्ड लोकेशन पे क्या स्टोर हो जाएगा, जीरो स्टोर हो जाएगा। ओके, ये चीज़ मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में अच्छी तरह से क्लियर कर दी थी कि किस केस में गार्बेज वैल्यू स्टोर होती है अगर हम कम एलिमेंट्स प्रोवाइड कर रहे हैं तो और किस केस में ज़ीरो होता है। तो इसीलिए मैं उस चीज़ को वापस से डिस्कस नहीं कर रही हूँ, एक तरह से हमारा ओनली रिविजन वीडियो है ओके यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं int m is equals to और यहाँ पे हमने कोई एलिमेंट नहीं दिया है तो ये भी हमारा वैलिड इनिशियलाइजेशन है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पे हम क्या बताना चाह रहे हैं कि हमारे अरे में एक भी एलिमेंट नहीं हो रहा, हमने साइज़ भी नहीं बताई है। मतलब क्या है कि हमारे जो अरे में हम ज़ीरो एलिमेंट स्टोर कर रहे हैं तो अरे को कितनी बाइट्स मिलेंगी? ज़ीरो बाइट्स ही मिलेंगी, आप चेक करके देख सकते हो। ओके, ये सारे कंसेप्ट क्लियर हो गए। दूसरी बात ये आती है कि यहाँ पर देखो, इस केस में यहाँ पे देखो, अगर आप इसको प्रिंट करते हो, आप लूप चलाते हो ज़ीरो से लेकर लेस देन थ्री तक, तो आपको वन टू और यहाँ पे क्या मिलेगा? ज़ीरो मिलेगा। लेकिन अगर आप ऐसे कुछ केस में देखो, आपने क्या किया है, तीन एलिमेंट स्टोर किए हैं, लेकिन जब आप प्रिंट करवा रहे हो, ऐसे अरे को जब आप प्रिंट करवा रहे हो तो आप जो लूप है वो फाइव तक या सिक्स तक या ज़्यादा बार चलाते हो, थ्री से मोर टाइम्स चलाते हो, तो उस केस में ये sixty five, sixty seven, sixty eight तो आपको मिल जाएंगी, बाकी जो भी आप प्रिंट करवाना चाह रहे हो वहाँ पे आपको गार्बेज वैल्यू ही मिलने वाली है। तो ये क्या है, डिफरेंस है इस केस में और इस केस में। आप एक बार इसको रन करके देखना, ओके। अब ये है हमारा लास्ट कोड जो कि बेस्ड है हमारे अरे का जो प्रोग्राम वाला वीडियो मैंने बनाया था उस पर बेस्ड है ये, ठीक है, जिसमें हमने देखा था कि हम यूजर से साइज पूछ के एलिमेंट्स कैसे स्टोर कर सकते हैं, उतने ही एलिमेंट्स कैसे स्टोर कर सकते हैं और फिर उनको हम प्रिंट कैसे करवा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, यहाँ पे आप int आई भी ले लीजिए। यहाँ पे हमने क्या किया है, एक अरे डिक्लेयर किया है जिसकी साइज हमने ओनली क्या बताई है, मतलब जिसमें हमने क्या बताया कि हम ओनली दो एलिमेंट्स, दो इंटीजर्स को स्टोर करना चाह रहे हैं। मान लिया इसका इनिशियल एड्रेस है 200, तो ये वाली इसको 200, 201, 202, 203, ये फोर बाइट्स इसको मिल जाएंगी। और फिर 204 से लेकर जो नेक्स्ट जो बाइट होगी, नेक्स्ट जो एलिमेंट होगा वो यहाँ से स्टोर होगा। ये चीज़ें मैं पहले ही क्लियर कर चुकी हूँ, ठीक है। तो इस तरह से अरे को क्या मिलने वाली है, मेमोरी मिलने वाली है। इसके बाद में अब क्या किया है, हमने जो लूप चलाया है वो जीरो से लेकर लेस देन फोर तक चलाया है, मतलब जीरो वन टू थ्री, ये टोटल फोर टाइम्स लूप चलेगा। जैसे ही आई की वैल्यू फोर हो जाएगी, ये कंडीशन क्या हो जाएगी, फॉल्स, और हम लूप से बाहर आ जाएंगे। अब ये लूप में हमने ब्रैकेट क्यों नहीं लगाया है, कैसे वर्क करेगा, वो सब अगर आपको कंसेप्ट क्लियर करने हैं तो प्लीज़ आप प्रीवियस वीडियो को देख लीजिए, वो सारी चीज़ें हम फिर से नहीं देखेंगे अभी। अब यहाँ पर हमने लूप फोर बार चलाया, मतलब हम फोर बार यूजर से एलिमेंट्स पूछ रहे हैं, तो ऑब्वियसली हम फोर बार पूछ रहे हैं तो यूजर एंटर भी करेगा। तो सपोज सबसे पहला एलिमेंट यूजर ने एंटर किया इलेवन, वो कहाँ पे जाके स्टोर होगा, एक ही जीरो लोकेशन पे। फिर हमने एलिमेंट दिया ट्वेल्व, वो कहाँ पे जाके स्टोर होगा, एक ही फर्स्ट लोकेशन पे, ये जीरो लोकेशन, ये फर्स्ट लोकेशन यहाँ पे स्टोर हुआ। फिर क्योंकि आपसे पूछा जा रहा है तो आप वैल्यू एंटर भी करोगे, आपने फिर दिया थर्टीन, तो अब आपको क्या लगेगा कि वो थर्टीन स्टोर होगा, क्योंकि अब इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग क्या है, क्यों, क्योंकि आई की वैल्यू अब क्या है, टू है, तो वो थर्टीन कहाँ स्टोर होना चाहिए, एक ही सेकेंड लोकेशन पे। लेकिन ऐसा नहीं होगा, वो कहीं पे नहीं स्टोर होगा, मतलब हमारे अरे का जो एग्जिस्टेंस है वो कहाँ तक है, ओनली इतना ही है, कोई सेकेंड थर्ड फोर्थ लोकेशन तो हमारे अरे में है ही नहीं। क्यों, क्योंकि हमने ओनली क्या बोला था, अरे की साइज हमें इतनी ही हमें ओनली दो लोकेशंस जितनी ही क्या चाहिए, साइज चाहिए। तो ऐसा नहीं होगा कि हमारा जो थर्टीन है वो कोई सेकंड लोकेशन पे हो, फिर हमने जो नेक्स्ट एलिमेंट दिया है वो थर्ड लोकेशन पे जाके स्टोर हो जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला है। आपको ये चीज़ वेरीफाई करनी है, आप वेरीफाई करके देख सकते हो। कैसे, तो अब आप ऐसे वेरीफाई करके देख सकते हो। आप ऐसा अज्यूम कर रहे हो कि यहाँ पे थर्टीन आ जाएगा, देन यहाँ पर क्या आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा। तो अब आप प्रिंट करके देखिए, फिर से लूप चलाइए जीरो से लेकर फोर तक और प्रिंट कीजिए अरे के एलिमेंट। जीरोथ लोकेशन पे इलेवन आउटपुट आएगा, फर्स्ट लोकेशन का आउटपुट ट्वेल्व आएगा, लेकिन सेकंड और थर्ड लोकेशन पे आपको थर्टीन और फोर्टीन नहीं मिलने वाला है, ठीक है। यहाँ पे तो क्या हो रहा था, अगर हम उस साइज से ज़्यादा एलिमेंट्स दे रहे थे तो एरर आ रही थी, लेकिन यहाँ पर अगर हम साइज से आगे लूप चला रहे हैं, एलिमेंट स्टोर कर रहे हैं, तो एरर तो नहीं आएगी, लेकिन आउटपुट भी एक्सपेक्टेड नहीं आएगा। ये चीज़ें भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप प्लीज़ इसको रन करके जरूर देखिएगा और देखिएगा कि क्या वैल्यू आ रही है, ओके।